नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gkwithrk में। तो दोस्तों, आप इस वीडियो में देखने वाले हैं झारखंड राज्य से संबंधित जीएस। इसमें टोटल आपको पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे। आप मेरे साथ टेस्ट लगाइए, देखिए आप पंद्रह में से कितने सही कर पाते हैं। इससे आपके परीक्षा की जो आकलन है वो पता चल जाएगा कि आप कितने, आपका जो तैयारी हो गया है वो कितने परसेंट तक तैयारी हो गया है। इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। तो चलिए चालू करते हैं आज का पहला प्रश्न। तो क्वेश्चन नंबर एक में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, लिखा है कि झारखंड का पहला मुख्यमंत्री कौन था। यानी कि झारखंड जब बना था तो उस टाइम जो पहला मुख्यमंत्री जो बने थे वो कौन थे? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा बाबूलाल मरांडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मधु कोड़ा झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में किस अवधि तक रहे? यानी कि जब मधु कोड़ा जब मुख्यमंत्री बने थे झारखंड के, तो वो कितने समय के लिए रहे, किस टाइम से किस टाइम तक के लिए मुख्यमंत्री रहे? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन आपका सही है, चौदह सितंबर 2006 से तेईस अगस्त 2009। आपको पता ही है कि मधु कोड़ा जो है सो करप्शन के मामले में बहुत दिन से जेल में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड की पहली महिला राज्यपाल का नाम क्या है? यानी कि झारखंड की जो पहली महिला राज्यपाल जो बनी है उनका क्या नाम है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा द्रौपदी मुर्मू झारखंड की पहला महिला राज्यपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाता है, झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किस में ग्रेफाइट बहुतायत में पाया जाता है? यानी कि झारखंड में से ऐसी कौन सी जिला है जिसमें ग्रेफाइट क्या है बहुतायत मात्रा में पाया जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा पलामू जिला। पलामू जिला में ग्रेफाइट सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, झारखंड राज्य में सालाना विभिन्न प्रकार के खनिजों का क्या मूल्य है? यानी कि एक साल में जो खनिज का जो मूल्य होता है वो झारखंड में कितने का होता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा पाँच हज़ार करोड़ इसका सालाना इनकम है खनिज के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, पूर्वी सिंहभूम जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्र क्या है? यानी कि पूर्वी सिंहभूम जिला जो है उसका जो भौगोलिक क्षेत्र है, कुल भौगोलिक क्षेत्र है वो कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन हज़ार पाँच सौ तैंतीस वर्ग किलोमीटर इसका पूर्वी सिंहभूम जिले का जो क्या है क्षेत्रफल है। तो दोस्तों आपको वीडियो यदि अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि इस तरह का क्विज के क्विज करने से क्या फ़ायदा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। तो क्वेश्चन नंबर सात में लिखा है कि गढ़वा ज़िले में कितने उप विभाजन है, यानी कि गढ़वा ज़िला जो है उसमें कितने उप विभाजन है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा तीन। गढ़वा ज़िले तीन उप उप विभाजन में विभाजित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध उसरी फॉल झारखंड के किस ज़िले में स्थित है? तो प्रसिद्ध उसरी फॉल जो है सो झारखंड के गिरिडीह जिला में स्थित है। तो दोस्तों झारखंड से संबंधित बहुत, झारखंड में बहुत सारे फॉल हैं और फॉल से बहुत सारे क्वेश्चन भी बनते हैं। तो यदि इस तरह से यदि क्वेश्चन आता है कि झारखंड में सबसे अधिक किस ज़िले में फॉल हैं, तो उसका सही उत्तर आपको वहाँ पे रांची मार सकते हैं। रांची में सबसे ज़्यादा फॉल्स हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, बसंत राय को निम्नलिखित में से किसने बसाया था? यानी बसंत राय जो थे वो उनको किन मतलब किसने बसाया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका नाइन का सी, राजा हरि सिंह ने बसंत राय को बसाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन है, झारखंड में निम्नलिखित में से पाँच हज़ार से कम की छोटी आबादी है, यानी कि इनमें से किनकी आबादी पाँच हज़ार से कम की है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा गोरेट का। गोरेट की जो आबादी है वो पाँच हज़ार से भी कम है। दोस्तों आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का वीडियो मैं अपलोड करते रहता हूं। और हाँ, किसी भी तरह की यदि गवर्नमेंट vacancy निकलती है तो सबसे पहले अपडेट आपको इस चैनल पे मिल जाएगा, जिसका बेनिफिट आपको हो सके। और हाँ दोस्तों, आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है, झारखंड राज्य में लगभग कितनी प्रतिशत आदिवासी जनसंख्या ग्रामीण इलाके में रहती है? यानी कि झारखंड में जो आदिवासी जनसंख्या जो है इनमें से कितनी प्रतिशत ग्रामीण इलाके में रहती है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा सी, नाइन्टी परसेंट आबादी झारखंड की ग्रामीण इलाके में रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, संथाल विभिन्न नामों के साथ सरहुल उत्सव मनाते हैं, इनमें से कौन सरहुल का दूसरा नाम है? यानी कि संथाल जो है वो सरहुल उत्सव मनाते हैं, लेकिन बहुत सारे नामों के साथ मनाते हैं। तो सरहुल का जो दूसरा नाम है वो यहाँ पे पूछा गया है, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा बहा। एक होता है ना बहा पर्व, तो वही है सरहुल का दूसरा नाम बहा पर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। तो क्वेश्चन नंबर तेरह में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सबूत के लिए बलिदान के लिए प्रसिद्ध है? यानी कि इनमें से चार आपको जाति का नाम दिया गया है, इसमें से कौन सी ऐसा जाति है जो सबूत के लिए बलिदान बलिदान के तौर पर जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा खरबर जनजाति। तो ये जो जाति है वो क्या है, सबूत के लिए बलिदान के लिए जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में है कि छोटा नागपुर पठार निम्नलिखित औद्योगिक बस्तियों में से किसमें स्थित है? यानी कि जो छोटा नागपुर पठार जो है वो निम्नलिखित बस्तियों में से किसमें स्थित है? तो इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा रांची में। रांची क्या है? छोटा नागपुर पठार में स्थित है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपका जो है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, आप देखिए झारखंड विधानसभा में कितनी सीटें हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा बी, इक्यासी सीटें हैं झारखंड विधानसभा में। तो दोस्तों आप हमें कमेंट जरूर करें कि पंद्रह में से आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ। एकदम ईमानदारी से आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जाके लिखें, और यदि किसी तरह का यदि डाउट है तो उसको भी मैं क्लियर करूंगा। और हाँ, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।